Hello friends, मैं Naushad और आप देख रहे हैं my personal experience Poland. Friend, video आज की बहुत इंपॉर्टेंट है। ये न्यू वीडियो बना रहा हूँ आप लोगों के लिए और बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। इसमें मैंने कुछ ऐसे पॉइंट्स को नोट्स किया है जो कि आप लोगों के लिए इस टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है Appointment को लेके। जैसे कि अभी आप लोग Appointment के लिए हर कोई परेशान है कि Appointment कब मिलेगी, कैसे मिलेगी, मिलेगी भी कि नहीं मिलेगी। इसके लिए सब लोग बहुत ज़्यादा परेशानी हो रही है सबको। तो अब ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन मैं बताने वाला हूँ आप लोगों को कि Appointment आप लोग को मिलेगी, लेकिन आप लोग अपना अपना ध्यान रखिए कि work permit पे। तो अभी मैं आप लोगों को work permit भी दिखाऊंगा और क्यों Appointment नहीं मिल पाएगी किसको किसको, पहले ही आप लोग उसके लिए तैयारी कर लीजिएगा। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें बताऊंगा इसमें, work permit कैसे है, work permit का टाइमिंग क्या है, कब ख़त्म हो रहा है, कैसे Appointment का क्या मसला है, सब चीज़ों का नोटिस करके मैं आपको पॉइंट आप लोगों को बताऊंगा और उसकी तैयारी आप लोग पहले से कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होगी हर उस भाई के लिए जो Appointment ले रहे हैं या तो जो work permit अप्लाई भी करने जा रहे हैं ना, उनके लिए भी ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होगी कि अप्लाई करने से पहले ही वो अपने ऑफिस में या जहाँ भी जिनसे भी वो अप्लाई कर रहे हैं वो प्रॉपर तरीके से बात कर सकते हैं और अपनी तैयारी कर सकते हैं पहले से, ताकि उनको आगे आने वाले फ्यूचर में कोई प्रॉब्लम का सामना नहीं करना पड़ेगा। और इस वीडियो में मैं आप लोग को ख़ास कर बताऊंगा, आपको work permit भी दिखाऊंगा, Appointment भी बताऊंगा कि आपको Appointment कैसे अप्लाई करना है, किस टाइम अप्लाई करना है और work permit आपका कैसे होना चाहिए, कैसे कैसे टाइमिंग होनी चाहिए। जिनका जिनका जो टाइमिंग निकल गई है, जो टाइम बचा है work permit में, उसके अकॉर्डिंग में मैं आप लोग को सारी इन्फॉर्मेशन दूंगा। इसमें वीडियो को पूरा देखिएगा फ्रेंड, स्किप नहीं करिएगा। जो वीडियो पे नए हैं वीडियो चैनल को Subscribe कर लें, लाइक करिएगा वीडियो को, ज़्यादा से ज़्यादा share करिएगा और वीडियो को ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि इसमें कुछ टॉपिक, कुछ पॉइंट ऐसे हैं जो मैं आपको एक एग्जांपल के तौर पे मैं दिखाऊंगा और समझना आपको है। ठीक है फ्रेंड, तो चलिए दिखाता हूँ आप लोगों को मैं आपका इम्पोर्टेंट पॉइंट। और work permit को ध्यान से देखिएगा, ध्यान से समझिएगा और कुछ नहीं समझ में आए तो कोई इशू नहीं है, comments बॉक्स खुला हुआ है, WhatsApp नंबर दे दूँगा, आप लोग बात भी कर सकते हैं, मैं आप लोग को पूरी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करूँगा। ठीक है फ्रेंड, चलिए दिखाता हूँ आपको मैं क्या इंपॉर्टेंट है। फ्रेंड, ये work permit आपके सामने है, ये आप देख सकते हैं, ये एग्जाम्पल के तौर पर मैंने रखा है, एक साल का work permit है ये। और ये वीडियो उन लोगों के लिए ख़ासकर बहुत इंपॉर्टेंट होगी जिनका work permit एक साल का है, या तो फिर जिनका सीजनल है या जिनका डेढ़ साल का है। वन एंड हाफ ईयर्स का भी work permit आता है, ऐसा मेरे क्लाइंट का आया और वीज़े भी लगे हैं उनके। तो डेढ़ साल का भी work permit आता है, एक साल का भी work permit आता है और सीजनल तो उससे भी कम होता है। और दो साल तीन साल वालों को कोई टेंशन नहीं जिनका भी लेटेस्ट आया है। अगर उनका टाइम ज़्यादा निकल चुका है तो उनके लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको ख़ास ख्याल रखना होगा अपने टाइम पे। तो फ्रेंड्स ये देखिए आप, इसमें एक साल का टाइमिंग है, पंद्रह एक दो हज़ार तेईस से पंद्रह एक दो हज़ार चौबीस तक का टाइम था, अभी इसमें जनवरी तक के ये टाइम है। ये एक एग्जाम्पल के तौर पे मैंने आपको work permit दिखाया कि जिस भाई का भी अगर पाँच महीने भी बचे हैं अभी से, नवंबर से जोड़ते हैं, नवंबर चल रहा है, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल। जिस भाई का भी अप्रैल में work permit ख़त्म हो रहा है या अप्रैल से पहले ख़त्म हो रहा है, वो लोग थोड़ा अपने work permit पे ध्यान दें ताकि उनको ये पता चल जाए कि वो अभी Appointment के लिए अप्लाई कर रहे हैं। तो मैं कुछ आप लोगों को पॉइंट बता रहा हूँ, उसको जोड़िए। अभी अगर आप अप्लाई करते हैं तो एग्ज़ाम, छोटी सी बात है कि Appointment मिलने में दो महीने लग रहे हैं कम से कम, डेढ़ से दो महीने आप उसमें माइनस कर दो, अगर पाँच महीने में से तो बचे आपके तीन महीने। अब जब Appointment आपको मिलेगी तो वो भी मैक्सिमम दस से पंद्रह दिन की बात की मिलेगी, तो यानी कि आपके साढ़े करीब ढाई महीने आपके निकल जाएंगे, पाँच महीने बचेंगे ढाई महीने। फिर आप सबमिशन करेंगे तो उसमें भी ऑफिसर्स आपका पंद्रह दिन से एक महीने का टाइम लेंगे आपको रिजल्ट देने का, यानी कि पंद्रह दिन भी ले सकते हैं, बीस दिन में भी दे सकते हैं। तो उसमें एक महीना आप मान के और चलो कि आपका और निकल जाएगा, साढ़े तीन महीने निकल जाएंगे, तो डेढ़ महीने बचेंगे भाई, आपका वीज़ा तो नहीं लगेगा लेकिन आपको Appointment कैंसिल कर देंगे। आपने अगर Appointment अपनी रजिस्टर्ड कर भी ली और आपने वेट भी किया, जब तक कि आपका टाइम आएगा आएगा और वो आपका work permit का टाइम देख के उसको रिजेक्ट कर देंगे और रिजेक्ट का ईमेल आ जाएगा। तो फ्रेंड्स यही चीज़ आप मैं आप लोगों को बताने के लिए ये वीडियो बना रहा था कि आप लोग को पता चल जाएगा कि कैसे Appointment मिलेगी और किस हिसाब से Appointment नहीं मिल पाएगी, क्योंकि अभी सबका ध्यान है कि बस Appointment मिल जाए और हम सबमिशन कर लें, लेकिन उनका पॉइंट पे ध्यान नहीं है कि किसके किसके में पाँच महीने बचे हैं और ट्राई सब कर रहे हैं। लेकिन ऐसा है कि आप लोग अभी ट्राई कर रहे हैं लेकिन उससे पहले आप अपने इसको रिन्यूअल करने की तैयारी कर लें तो ज़्यादा बेटर रहेगा। जिनसे भी आपने work permit लिया है, या तो आपने अपने ऑफिस में लिया है या किसी कलीग से लिया है जो Poland में उन्होंने भेजा है, किसी ने भी भेजा है, आप उनसे अभी के अभी बात कर लें कि भाई Appointment नहीं मिल पाएगी तो उससे पहले आप इसको रिन्यूअल करवा लें, क्योंकि रिन्यूअल करवाने में भी बहुत से लोग नहीं करवा पाते हैं या नहीं हो पाता है, वो भी आपका सॉर्ट आउट हो जाएगा। और रिन्यूअल होता है तो आपको फिर अकोमोडेशन, आपका एम्प्लॉयमेंट कॉन्ट्रैक्ट जो भी आया है वो सब अच्छे से आप चेंज करके और अच्छे से आप अपनी तैयारी कर पाएंगे। क्योंकि अभी Appointment के लिए वीएफएस बंद हो चुका है, एम्बेसी ट्राई चालू हो गया, उसमें भी काफ़ी टाइम गया, लोगों ने Appointment नहीं मिल पाई थी, उस वजह से लोगों का बहुत सा टाइम ख़राब हुआ। अभी जो Appointment के लिए अप्लाई कर रहे हैं उसमें work permit में ही टाइम कम बचा है। तो फ्रेंड्स ये बहुत इंपॉर्टेंट मैंने नोटिस किया कि बंदों के पॉइंट निकाले। आज मेरे पास बहुत सी कॉलें आई दो तीन दिन में, उनका बहुत सा सवाल था कि सर मेरे पे Appointment इतना इतना work permit पे टाइम बचा है तो अब क्या करूँ। सबको मुझे मैंने देख दाख के अभी ये वीडियो में बता रहा बना रहा हूँ आप लोगों के लिए बहुत ख़ास। देखिए ये सीजनल work permit भी मैंने आपको दिखा दिया, लेटेस्ट है ये, ये एक जनवरी 2024 से स्टार्ट है और एक दस दो हज़ार चौबीस तक ये ख़त्म है, यानी कि अभी एक जनवरी 2024 में ये स्टार्ट होगा और एक दस दो हज़ार चौबीस में ये ख़त्म होगा। अभी इसकी स्टार्टिंग भी नहीं हुई है शुरू, 2023 चल रहा, 24 में ये स्टार्ट हो जाएगा 2024 का, 2024 दस में ख़त्म होगा, यानी कि इसमें बहुत टाइम है। इसके चांसेस हैं वीज़ा लगने के, अगर ये सीजनल है, लेकिन सीजनल पे वीज़ा लगता है, ऐसा नहीं है, क्योंकि मेरा एक क्लाइंट है उनका लगा है, वो छुट्टी पे भी आए हुए हैं, उन, उनसे मिलेंगे इंशाल्लाह, उनकी भी वीडियो बनाऊंगा, आपको दिखाऊंगा।
तो ये फ्रेंड्स कहने का मतलब ये है कि अभी ये दस महीना है इसमें इसमें चांसेस बहुत है Appointment मिलने की। वीज़े की तो बात की बात है, लेकिन Appointment के चांस अच्छे हैं। इसमें देखिए ऐसे टाइम होना चाहिए आप लोग के work permit पे। अब जिस भाई का भी work permit अगर सीजनल है और उनका भी काफ़ी टाइम निकल चुका है तो पहले वो उसको रिन्यूअल करवा लें, नहीं तो उनकी ईमेल आ जाएगी वेट करते करते और ज़्यादा आप लोग का लॉस होगा कि लास्ट टाइम अगर आपको ईमेल आ गई कि आपकी Appointment कैंसिल कर दिया गया है प्रोसेस, तो आपको और ज़्यादा तकलीफ़ होगी और ज़्यादा दुख होगा, फिर आप सोच नहीं पाएंगे ये हुआ क्यों, क्योंकि ध्यान नहीं जाता है, बंदा बिल्कुल हाइपर टेंशन में हो जाता है, उसको समझ में नहीं आता क्या हुआ। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट मैंने इम्पोर्टेंट मतलब एक न्यूज़ न्यूज़ नहीं बोल सकते हैं, इम्पोर्टेंट मैंने एक बहुत निकाला कि आप लोग के लिए क्या इम्पोर्टेंट है आपकी Appointment लेने के लिए। तो फ्रेंड्स ये इम्पोर्टेंट मैंने निकाला है, आप लोग को वीडियो काफ़ी समझ में आई होगी बात, क्योंकि जब टाइम ही कम होगा तो Appointment ऑब्वियसली आप लोग को मिलते मिलते भी नहीं मिल पाएगी। तो फ्रेंड्स मेरा सबसे आप लोगों से ये एक रिक्वेस्ट है कि आप लोग अपनी बात करें और अपने work permit को रिन्यूअल करवाने की कोशिश करें। तो फ्रेंड्स आप लोग के लिए अच्छी से अच्छी वीडियो लाने की कोशिश करूँगा और चैनल को लाइक करें, जो नए लोग हैं वो Subscribe ज़रूर कर लें, share करिएगा वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा, जो लोग अप्लाई करना है उनको भी share करिएगा। मिलेंगे फिर इंशाल्लाह अगली वीडियो में। मैं आपका दोस्त नौशाद, अल्लाह हाफिज़।